नमस्कार आप सभी लोगों को स्वागत करती हूं आपका अपने चैनल सरीताज रूस्टाप किचन गार्डन में और आज एक मैंने चोटा सा वीडियो बिनाया है पंपकिन के ऊपर कि अपने किचन गार्डन में अच्छत पे आप कंटेनर में ग्रो बैड में पॉट्स में किस सब्सक्राइब तो मैं जल्दी से आप लोगों को अपना यह जो पंपकिन का सफर है वो भी दिखा दूगी बीजुगा ना मैं नहीं दिखा रही हूं मैंने एक वी शुरुआत करें गर्मियों की सबजियों वाले वीडियो में अच्छे से दिखाया था वो तो मैं यहां प पंपिन के बी मैने एक प्लान्ट इसमें लगाया हूँ है तो यह महींनी का मेरा प्लांट है बीज मॉने से लेके और यह देखिया यह मैने पॉद से लगाया है इस कटे में जेहा है मैंने डायरेक्टिसumeर सो पतासी में करूप ।ो मैं सजस्ऩी ही करूँ और आपकी डायर जरूर से जरूर आप इसमें खाद रखे अपने चाय गोबर की हो या वैमी कमपोस्ट हो जो भी खाद आप लखे हो 10% कोको पीट मिला के बड़ी आसा मिक्सर तयार कर ले कुछ सू की खाद नीम की खली जाइम सर्सो की खली वगर भी डाले उसमें तो अच्छी सी मिटी तयार अच्छी ग्रोध थी क्योंकि इनकी मैंने मिटी बहुत अच्छी से तयार की थी मैंने आपको वीडियो दिखा बना के भी दिखाया था तो देखिया फिफ्टी फाइव डेज का मेरा ये कद्दू का प्लांट हुआ है और इसमें काफी अच्छी फ्लावडिंग हो रही है म खानए च्छी फिल्पी फ्लास की अधिकता अगर आए है आप चाहते हैं यह जो अपец स्वित वह गाश करते हैं और इसको देखिया मैं आज यह जल्दी से आप लोगों को pumpkin किस तरह से hand pollinate करते हैं यह भी दिखा देती हूं बीज की काफी अधिकता होती है मेरे plants में पर फिर भी एना मेरे को एक safe side यह लगता है कि hand pollination कर दो बड़े fruits का जिसे वो बेकार ना जाएं तो male और female flower मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है है हर fruit vegetable के flower में होते हैं तो यह देखिए यह male flower है जिसके पीछे कोई fruit नहीं लगा हुआ यह direct ऐसे ही flower होता है और इसके अंदर से हम लोग यह पॉलन ब्रश की साहता से collect करेंगे बहुत सारा पॉलन होता है कर्दू के flower में तो कोई टेंशन की बात नहीं होती और इस तरह से यह female flower है इसके पीछे चोटा सा fruit बना हुआ दिखेगा आपको उसमें हम इसका पॉलन ट्रांसफर कर देंगे इस तरह से बहुत बड़ा flower होता है कर्दू का इसलिए hand pollination बहुत आसान होता है इसमें आराम से आप लोग कह सकते हैं तो मैं आपको कह रही थी कि अच्छी तैयार करते हैं तो जल्दी आप लोग उनको रिजल्ट अच्छे मिलने लग जाते हैं जैसे कि मैं आपको बताया पच्पन दिन के मेरे यह प्लांस हो चुके और उनमें मैं आज पहली बार hand pollination कर रही हूं तो य है कि इतने ही वीडियो आए पर महीने में तीन बार जैसे दस दस दिन के अंतर पर आवरेज आप मान के चलें कोई भी खाद आप लोग दे दे क्योंकि हम लोग अगर लगातार भी बता रहे हैं आप कही बार पूछतें कि आपने यह भी दिया था वो भी दिया था पिछली मैं कुछ नो कुछ कट भी कर देती हूं अगर आपको जाता लग रहा है तो सोच के अपने समझ से कि हाँ यह डल गया है तो आप अपना जो एवरेज रखें वो टैन डेज में एक बार खाद देने का जरूर रखें मैंने आपको बताया है है वी फीडर होते हैं पंकिन जो ह वीडरा रखें में झाया है वीचान से कटेव थाचान लगा संहाने तो लेखर ने में जो उत्व गया है अगरा हुं दीन और आप आप यह देखो, अब मैं आपको प्रगिती दिखाती हूँ, हम लोगों ने पॉलिनेट किया था, कद्दू इसकी, यह देखिया आप, लगबक दस दिन के करीम मेरे को इसको पॉलिनेट कियो हो गए है, और यह किलो से ज्यादा का कद्दू तयार हो चुका है इसमें अभी तक बस यह है, लगातार इसको आप फीट करते रहें, और यह कपड़ा मैंने इस बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि आप कपड़ा क्यों बांते हो, इसलिए बांदा हुआ है, कि फ्रूट फ्लाई का मेरे पस कोई ही लाजमी होता, क्योंकि मैं उस टाइम स्प्रे करना भी प ब्लांज के रखते हुं, और नीय मॉयल वगएरा का स्प्रे भी लगातार करती हूं कि चोटे होते हैं, प्लांट्स तो मैं साथ दिन में ही कर देती हुं, जब बड़े हो यह बांदे आख हो जाते फीड़े लग हो ज nyt वी फ़ते हैं यह कैं दें हो मैं दो हफते देन में, बढ़ सकते हैं नहीं तो फिर रहना बैटर है कि आप एक कोई बढ़ा हैं अपनी बेल में अगर कंटेनर में लगा रहे हैं आप उर ज्यादा बढ़ानिये तो चलो फिर भी चांस होते हैं बड़ा सा ग्रोवेड है यह मेरा तो एक ही कदू लगा बढ़ने दें आप एक बार अच्छी बढ़त ले सके उसमें से तो यह देखिए दीरे दीरे तयार हो रहा है मैं बता दिया मैंने आपको किस तरह से देना है और स्प्रे भी करती रहती हूं मैं आपको अभी देखिए काफी बढ़ा हो गया है यह स्टाइम कदू हमारा और एक-दो दिन में बस में इसक कितना वेट का उतार है हम लोगों ने लगातार बढ़ रहा है आला कि अभी यह थोड़ा बढ़ा मैंने इसका आफ बांद दिया इसके उपर तो उतार के मैं आपको बताती हूं अपनी चत्पे कोई दिक्कत नहीं है कदू को भी मैं आपको दिखाती चली जा रही हूं और यह आज मैंने इसको काटके और यह देखिए 2.8 kg का जो है यह लगबक टीन किलो का कदू में रहुत रहा है हमीट कर्ची हूं आप भी जरूर ब्रो करेंगे अपनी चत्पे मैं आप मैंна रहन आपकोस मैं प्राइन हएं आप भी करेंगी जना है दो स्काटा करेंगे वाल यह दो कि भी मैंने है धुर्ल से भी मैंने के दो बर्षगी को दिखए Shift च्जह आपकोर में रहा हुत है है झींखव आयो